बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार tikka rice की रेसिपी शेयर करूंगी, जिसको खाने के बाद आप जी biryani या fried rice सब भूल जाएंगे और गारंटी देती हूँ कि आप इसको वीक में एक दफ़ा ज़रूर बनाएंगे। मैंने इसमें सिर्फ घर के मसाले ऐड किए हैं और बहुत ही आसान रेसिपी है, तो चलें स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने जो है 300 ग्राम चिकन ले लिया, इसमें ऐड कर दूंगी हस्ब ज़रूरत नमक। वैसे मैंने हाफ़ टी स्पून नमक ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्चों का powder, half teaspoon red chilli powder और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर। मिर्ची आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, वैसे ये नॉर्मल थी। और दो मैंने यहाँ लीमू का रस ले लिए। लेमन जूस ऐड करने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी वन टेबल स्पून सिरका। ये जो मैंने इंग्रेडिएंट्स बताए हैं बिल्कुल परफेक्ट है, बिल्कुल यानी मसाला वगैरह सही था। हाफ़ टेबल स्पून मैंने सोया सॉस भी ऐड किया है और उसके बाद जी यहाँ मैंने तंदूरी कलर ले लिया है। अगर आपके पास तंदूरी कलर नहीं है तो आपने येलो के अंदर थोड़ा सा रेड कलर मिक्स कर लेना है, तो आपका परफेक्ट तंदूरी कलर बन जाएगा। और ये तंदूरी कलर जो है टिक्का वगैरह में यूज़ होता है, इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। आप स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे जो है ना चावलों की लुक अच्छी आएगी। इसको मैंने अच्छे से मिक्स करके तकरीबन 10 मिनट के लिए मैरिनेट करना है। आपकी मर्ज़ी, आप मैरिनेट करें या ना करें वो आप पर डिपेंड करता है, लेकिन दस मिनट के लिए मैं कर दूँगी। उसके बाद जी हाँ मैंने चावल ले लिए हैं। चावल मैंने जो है गिलास में नापा है तो ये एक गिलास बनता है ये वाला, और जो अगर कप में नापा है तो ये जो है ना दो कप बनते हैं। चावलों को भिगो लें अच्छे से। और उसके बाद जी यहाँ मैंने ले लिया है वन फोर्थ कप जो है ऑयल का और वन मीडियम साइज़ प्याज। प्याज़ों को जो है अच्छे से फ्राई कर लेंगे, लेकिन ब्राउन नहीं होने देंगे। और यहाँ साथ के साथ जो है ना मैंने पानी गर्म करने भी रख दिया था चावलों के लिए। अच्छा जी यहाँ जो है जब कलर चेंज हो जाए प्याज़ों का तो इसमें मैंने वन टेबल स्पून चॉप किया हुआ लहसुन डाल देना है। याद रहे कि तो चॉप फ़ौरन करें, पेस्ट नहीं डालना, इसका खुशबू जो है ना चेंज हो जाएगी वरना। लहसुन को एक मिनट भूनने के बाद मैंने इसमें चिकन ऐड कर दिया है। चिकन को जो है ना हमने तेज़ आंच पर पकाना है। चार से पाँच मिनट के लिए मैं चिकन को अच्छे से भून लूँगी। अब जो है चिकन का सारा कलर जो है चिकन को चिपक गया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दही। अगर मैं दही पहले मैरिनेशन में ऐड करती तो सारा जो है सालन इसका मटेरियल ऑरेंज कलर का हो जाता, जिससे चावलों की लुक बिल्कुल सही ना आती। अब जो है कम आएगा इसमें कलर। अच्छा जी साथ के साथ मैं इसमें शिमला मिर्च डालूंगी। मैंने यहाँ हाफ शिमला मिर्च ले लिया है। अगर आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं और चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें फ्लेवर अच्छा आया था। जब तक वो पकता है तो इसमें मैं ना पानी जो बॉयल करने रखा था उसमें नमक और जो है वन टेबल स्पून ऑयल डाल दूँगी। नमक हस्ब ज़रूरत आप जितना चाहे यूज़ कर सकते हैं, लेकिन वन टेबल स्पून मैंने यूज़ किया था। यहाँ चिकन भी डन हो गया माशाल्लाह से, देखें गल गया पूरा अच्छे से। चूल्हा बंद कर दूँगी और यहाँ पानी भी बॉयल हो गया। यहाँ मैं चावल ऐड कर दूँगी और उसके बाद चावलों को मैं 80 परसेंट तक पकाऊंगी।
चावल जब अच्छे से बॉयल हो जाए तो मैंने पानी निकाल लिया तो हाफ़ जो है मैं चावल डाल के इसमें मसाला डाल दूँगी, जो मैंने चिकन टिक्का का तैयार किया था। उसके बाद जी मैं इसमें दोबारा से ऊपर चावलों की तह लगा लूँगी। उसके बाद जी इसमें डाल दूँगी वन टीस्पून जो है काली मिर्चों का पाउडर, अगर आप चाहें तो कम भी कर सकते हैं, और वन टेबल स्पून सिरका। हल्के हाथ से आपने जो है इसको मिक्स कर लेना है और तकरीबन दस मिनट के लिए जो है आपने इसको दम दे देना है। दम अपने हिसाब से दे दीजिएगा। उसके बाद जी माशाल्लाह देखें दम आ चुका है। और जी अब यहाँ जो है मैं इसको फिर से हल्के हाथ से मिक्स कर लूँगी। और जी आपके सामने माशाल्लाह से कितने मज़ेदार खुशबूदार चावल रेडी हो गए हैं। यकीन करें यकीन करें, इतना मज़ा आया था खा के। और आप इसको दावतों में बनाएं, 20 मिनट के अंदर बन जाते हैं बहुत ही मज़ेदार चावल। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो सब्सक्राइब, like, share ज़रूर कीजिएगा।